हाय फ्रेंड्स, मैं दीपाश्री स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल Deepashree Kumari में। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ पोहा की रेसिपी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। पोहा की रेसिपी बनाने के लिए हमने यहाँ एक कप चूरा लिया है। इसे पोहा भी कहते हैं, हमारे यहाँ इसे चूरा कहा जाता है। चूरा को हम पानी से धोकर इसे हम छान लेंगे। तो इसमें हम एक साथ पानी डालेंगे और जल्दी से इसे हम धो कर के इसके सारे पानी को हम निकाल लेंगे। इसी प्रोसेस को हमें जल्दी करना होगा, चूरे को हमें ज़्यादा देर पानी में नहीं रखना है। तो जल्दी से हम इसे पानी डाल करके इसे हम एक बार और धो लेते हैं। दो बार धोने से चूरा हमारी अच्छी तरह से साफ़ हो जाती है। पानी को हमने अच्छी तरह से निकाल लिया है और अब इसमें हम एक चम्मच चीनी डालेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और आधी चम्मच हमने इसमें नमक डाला है। इन सभी को हम मिक्स कर लेंगे और इसे हम पाँच मिनट के लिए इसी तरह छोड़ देंगे और तब तक हम सब्जियों को काट कर रख लेते हैं। तो यहाँ पे हमने एक बड़े साइज़ के प्याज को इस तरह से काट कर रख लिया है और तीन चार हमने हरी मिर्च लिए हैं। टमाटर को भी हमने बीज निकाल करके इसे हमने काट कर रख लिया है और ये हरी मटर है। और यहाँ पे हमने धनिया पत्ता को भी बारीक काट लिया है। दो चार हमने लहसुन की कलियाँ ली है, इसे भी हमने काट कर रख लिए हैं। और यहाँ पे हमने मूंगफली के दाने लिए हैं। तो चलिए अब बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम कढ़ाई में दो चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और ये मूंगफली को हम इसमें भून लेते हैं। इसे हम लो फ्लेम पर ही भूनेंगे और जब ये हल्का सा ब्राउन होने लगेगी तो इसे हम निकाल लेते हैं। और वापस हमने इसमें थोड़ा सा और रिफाइंड ऑयल डाला है और फ़ोरन में हमने जीरा एक चम्मच डाले हैं। जीरा को हम अच्छी तरह से चटकने देंगे और अब इसमें हम लहसुन की कलियाँ डाल देते हैं और साथ ही में हम प्याज डाल देंगे।
इसे हम थोड़ी देर चलाते हुए भून लेंगे, लगभग एक मिनट तक। और अब इसमें हम मटर डाल देते हैं। साथ ही में हमने हरी मिर्च भी इसमें डाल दिए हैं। और इसे भी हम थोड़ी देर भून लेंगे और इसके बाद इसमें हम टमाटर डालेंगे। टमाटर को भी हम थोड़ी देर भून लेते हैं। और अब इसमें हम हल्दी पाउडर डालेंगे आधी चम्मच। हल्दी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। और अब इसमें हम नमक डालेंगे। तो नमक हम जितना हमने यहाँ मसाले डाले हैं, उसी के अनुसार नमक डालेंगे। पोहा में हमने नमक पहले भी डाल रखी है। और अब हम इन सभी को हम अच्छी तरह से पकने देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सभी सब्जियाँ पक चुकी है। तो अब हम वापस पोहा को देख लेते हैं। तो यहाँ पे पोहा इस तरह से बैठ चुकी है। तो इसे हम पहले चम्मच से फैला लेंगे। हल्के हाथों से इसे हम फैलाएँगे और इसे हम कढ़ाई में डाल लेंगे और इसे हम मिक्स कर लेंगे। तो पोहा बनाने में हमें जो भी समय लगती है वो सब्ज़ी काटने में लगती है और सब्जियों को पकाने में लगती है। पोहा डालने के बाद इसे हम एक मिनट के अंदर ही ये पककर तैयार हो जाती है। तो इसे हम थोड़ी देर ही फ्राई करेंगे। बस सिर्फ़ इसे हमें गर्म करना होता है। और अब हम इसमें मूंगफली डाल देंगे। और कटी हुई धनिया पत्ता को भी इसमें हम डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि पोहा हमारे कितनी अच्छी लग रही है और ये खाने में भी बहुत ही टेस्टी है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को हमारी यह रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को ज़रूर दबाएँ। तो यहाँ पे हमने इसे सर्विंग बाउल में निकाल लिया है और इसे सजाने के लिए हमने यहाँ सेवई लिए हैं। इसे भी हम इस तरह से डाल देते हैं और ऊपर से हम कटी हुई धनिया पत्ता से भी इसकी गार्निशिंग कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कि पोहा हमारी कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को कैसी लगी ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और फ्रेंड्स, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, thank you.